हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आपके डीएसटी के इंस्पायर फेलोशिप के फॉर्म आ चुके हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे the call for application under inspire fellowship 2023। तो जैसे कि कई टाइम से आप सब वेट कर रहे थे, तो इसके फॉर्म आ चुके हैं और ये फॉर्म सिक्स नवंबर को ही आ गए थे, पर थोड़ा मैंने लेट कर दिया, उसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। तो सबसे पहले तो आप देख सकते हैं the eligible candidate preferably in the age twenty two twenty seven years. तो जो आपकी एज होनी चाहिए वो ट्वेंटी टू से ट्वेंटी सेवन के बीच में होनी चाहिए। और साथ में यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये इंस्पायर फेलोशिप है डॉक्टर डिग्री के लिए, और जिन्होंने मास्टर डिग्री कर ली है साइंस में, अप्लाइड साइंस में, इंजीनियरिंग में, या बैचलर्स या मास्टर्स डिग्री इन मेडिसिन में की है। अब एलिजिबिलिटी इसका क्या है, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देखिए, आपके मिनिमम सेवेंटी परसेंट सी जी पी होनी चाहिए एम एस सी में या इंटीग्रेटेड एम एस या एम एस सी में। अब यहाँ पे एक और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दे रखा है कि फर्स्ट रैंक होल्डर होने चाहिए आप with minimum seventy percent at university level examination in post graduation level. तो यानी आपके जो पीजी में सेवेंटी परसेंट मिनिमम होने चाहिए और उसमें भी आप फर्स्ट रैंक होल्डर होने चाहिए। और एक और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि first rank holder at university level exam in graduate post graduate degree in medicine only from any recognised university. और आप फर्स्ट रैंक होल्डर होंगे अगर ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट मेडिसिन में तो भी आप इसे भर सकते हैं। अब आप एक चीज़ देख लीजिए, यहाँ पे साफ साफ लिखा है merely having the eligibility does not guarantee the offer of inspire fellowship. कहने का मतलब ये है कि आप अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा भी कर रहे हैं तब भी इसकी कोई गारंटी नहीं कि आपको इंस्पायर फेलोशिप मिल ही जाएगी। ये डिपेंड करेगा कि जो आप फॉर्म भरेंगे वो फॉर्म क्या होगा और मतलब किस तरीके से आपने भरा है और क्या आपने अपना रिसर्च एरिया दिया है, रिसर्च प्रपोजल दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक और चीज़ लिखी हुई है कि जिसने भी ऑटोनोमस कॉलेज से फर्स्ट रैंक होल्ड, होल्डर होगा या वो डिस्टेंस एजुकेशन से अगर आपने किया होगा तो आप एलिजिबल नहीं हैं इंस्पायर फेलोशिप के लिए। फॉर्म अगर आपको भरना होगा तो ये लिंक मैंने वो हाईलाइट कर दिया है और ये जो आपको डॉक्यूमेंट है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जो इसकी डेट थी वो सिक्स नवंबर से स्टार्ट थी और लास्ट डेट फिफ्टीन दिसंबर है। तो अब आपको चाहिए क्या क्या, आपको एक तो क्लास टेंथ की मार्कशीट चाहिए, मार्कशीट ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, फर्स्ट रैंक सर्टिफिकेट चाहिए अगर आप फर्स्ट रैंक होल्डर है अपने यूनिवर्सिटी लेवल में, और अपॉइंटमेंट लेटर चाहिए अगर आपने ऑलरेडी कहीं यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर रखा है। तो ये लिखा हुआ है ऑलरेडी एनरोल्ड इन PhD तो आपको एडमिशन लेटर चाहिए, फ़ी रिसिप्ट चाहिए, सीवी चाहिए, PhD सुपरवाइज़र का एंडोर्समेंट लेटर चाहिए, रिसर्च प्रपोजल चाहिए। और अगर आपने नहीं किया तो three choices of university institute and supervisor कहाँ आप लेना चाहते हैं उनके थ्री चॉइसेस आपको देना, brief tentative write up of research proposal और रिसर्च प्रपोजल का राइटअप आपको बना के देना है। तो देखिए इसका सिलेक्शन टू स्टेज में होगा, लेवल वन लेवल टू में। तो लेवल वन और level two applicant who are already admit to PhD program and ST prepare to submitting the application selected at both level one and level two will be awarded a final. तो जो ऑलरेडी PhD में उनको दोनों लेवल एक साथ देने होंगे और तभी उनको इंस्पायर फेलोशिप मिलेगी। और जो PhD में एडमिट नहीं है वो सिर्फ अभी लेवल वन का उनको इंस्पायर फेलोशिप का प्रोविजनल ऑफर मिलेगा। उसके बाद जब ये लेवल टू का सबमिट कर देंगे तब जाके उनका फाइनल एवोल्यूशन होके इंस्पायर फेलोशिप मिल जाएगी और उनकी फेलोशिप मतलब उनके अकाउंट में आ जाएगी, कहने का मतलब है। और यहाँ पे होगा क्या कि आपको ये फॉर्म ही बस अच्छे से भरना होता है, इसमें आपको रिसर्च प्रपोजल देना है और अपने सुपरवाइज़र अच्छे से चुनने और वो आपकी हेल्प कर देंगे रिसर्च प्रपोजल में सबसे बढ़िया। और तब जाके आपका स्टेज फर्स्ट क्लियर होता है। उसके बाद दोबारा आप जब दोबारा अपना प्रोजेक्ट लिख के देंगे तो तब आपके लेवल टू भी क्लियर होगा और एडमिशन के बाद तब आपका एडमिशन, तब आपकी सॉरी फेलोशिप आपके अकाउंट में आ जाएगी। तो ये चीज़ जो इंपॉर्टेंट है इसमें यही है कि एक तो आपको अब ऑनलाइन ही फॉर्म भरना है और इसी लिंक से भरना है, और जो आपकी स्टार्टिंग डेट है वो सिक्स नवंबर है और लास्ट डेट फिफ्टीन दिसंबर है। और साथ में आपने जितने भी ये आप एप्लीकेशन भरेंगे उनके प्रिंट आउट निकाल लेना ताकि ये बाद में आपके काम आ सके, आपके अपने फ़ायदे के लिए चीज़ है। तो I hope आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और आपके ये काम आएगी। बाकी आपको कोई भी डाउट इसके रिगार्डिंग हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या मुझे मेल कर सकते हैं। Thank you.